Hello friends, कैसे हो आप सब। आप सबका स्वागत करता हूं मैं मेरे चैनल Sundar sansar में। आज मैं बात करने वाला हूं one and only areca palm के बारे में। मेरा फेवरेट प्लांट है, आप सब देख ही रहे हैं। मैंने नर्सरी के एक सेटअप वाले से बाई किया है, वो भी वन हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपी में। इसकी हाइट बहुत ही बड़ी है। तो चलिए शुरू करते हैं आज का वीडियो। आप देख रहे हैं ये मेरा Areca palm है। अब मैं बात कर रहा था कि मैंने वन हंड्रेड एंड सेवेंटी रुपी में ये बाई किया है। देखा जाए तो ये पाम है वो आपको हंड्रेड रुपीज़ या फिर हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ में आसानी से मिल जाता है, मगर इसकी हाइट बहुत ज़्यादा है इसलिए मुझे थोड़ा कॉस्टली पड़ा। अब इसके लीफ की बात करूँ तो जो ऊपर की थोड़ी लीफ है वो बर्न हो गई है, जल गई है। मैंने उसे पूछा ऐसा क्यों हुआ, तो उसने कहा कि ये ज़्यादातर धूप में रहने के कारण ऐसा हुआ है। तो मैंने कहा कोई बात नहीं, चलो मैं इसे रिकवर कर ही दूँगा। वैसे तो इसकी कंडीशन देखी जाए तो बहुत ही अच्छी है। ये आप लीफ देख रहे हैं, बहुत ही सुंदर है और ग्रीन भी है, अभी भी नया नया निकला हुआ है, देखने में बहुत ही सुंदर लगता है। अगर हम हमारे घर के किसी कोने में इसे रख देंगे तो हमारा घर भी सुंदर लगेगा और ये प्लांट भी देखने को अच्छा लगेगा। इंडोर भी हम इसे रख सकते हैं और आउटडोर भी रख सकते हैं। तो मैं इसे ट्वेल्व इंच के गमले में लगाने वाला हूँ। आप देख रहे हैं ये मेरा गमला है, ये मैंने दो सौ रुपये में ख़रीदा है। बहुत ही सुंदर है ये गमला, साइज़ में और पैटर्न में भी। और नीचे देखा जाए तो एक ड्रेनेज होल भी है। अब मैं बात करूँ इस गमले में हमें ड्रेनेज होल में पहले एक पत्थर भी रखना होगा, जिसके कारण हम इसमें मिट्टी डालेंगे तो इसमें पानी निकलेगा नहीं। अब इस प्लांट की कंडीशन की नीचे की कंडीशन की मैं बात करूँ तो अगर आपको Areca palm ख़रीदना है तो खास करके नीचे देखना होगा। अगर नीचे की जो स्टेम्प उसका जो मूल है वो काला होता जा रहा है या फिर सड़ रहा है तो ऐसा प्लांट आपको ख़रीदना नहीं है, क्योंकि वो नीचे से सड़ता जाएगा और ऊपर पूरा सूख जाएगा। इसलिए कंडीशन देखने के लिए नीचे ही देखना होगा। अब मैं मिट्टी की बात करूँ तो इसमें मैंने seventy percent garden soil and thirty percent vermi compost ही मिलाया है। तो चलिए मैं दोनों मिट्टी को अच्छा आसानी से मिला देता हूँ। मिला देने के बाद हम report में फिर आ जाता है आ जाते हैं। ये जो मैं पहले बात कर रहा था उसको मैं स्टोन से पहले ढक देता और अब मैं इसमें मिट्टी डाल देता हूँ। आधी पोट में हमें मिट्टी डाल देनी है, बहुत ज़्यादा ऊपर नहीं लेना है वरना प्लांट हमारा ऊपर ही रहेगा। चलो अब हम इसे काट देते हैं इस थैली को। इस थैली को काटने के लिए हमें कैंची भी ले सकते हैं और ब्लेड भी ले सकते हैं। मैं ब्लेड का ही उपयोग करता हूँ क्योंकि कभी कभी हमारी रूट भी टूट जाती है। तो हमें ब्लेड से इस तरह से काटना है, एक छोर को पकड़कर खींचना है जिसके कारण रूट कटे नहीं। बहुत ही सावधानी से यह काम करना पड़ता है क्योंकि जो प्लांट है हमारा उसे हमें बचाना होता है। स्टेम्प ही और रूट ये दोनों ही प्लांट के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण साधन है। तो चलिए इसे काट लेने के बाद जो आप देख रहे हैं ये मटेरियल, ये इस प्लांट की लीव ही है।
ये आगे जाकर कंपोस्ट बन जाएगी कि हम लीफ से भी कंपोस्ट बना सकते हैं। तो चलिए अब जो मैं गमला है वो मैंने आधा मिट्टी से भर लिया है, पूरा भरना नहीं है। आधा भरने के बाद हम इसकी कंडीशन नीचे की तरफ देख रहे हैं, इसकी रूट कैसी है वो देखते हैं। तो इसकी रूट है वो बहुत ही अच्छी है, कोई भी ब्लैक होती नहीं है। अगर ब्लैक हो रही है तो हमें उसे रिमूव कर देना होगा क्योंकि वो सड़ रही है। और इस नर्सरी वाले ने इसमें पानी बहुत दे दिया है, जिसके कारण इसकी मिट्टी पूरी की पूरी गीली हो गई है। इसे ज़्यादा कुछ मैं छेड़छाड़ कर सकता नहीं हूँ, सीधा ही मुझे इसमें report करना होगा। चलिए मैंने इससे सीधा डाल भी दिया था तो भी थोड़ी मिट्टी थी वो बीच में से हिल गई थी, और बाद में मैंने इसमें पूरी मिट्टी का भर दिया क्योंकि ज़्यादा मैं इसे छेड़छाड़ करूँगा तो वो पूरा का पूरी मिट्टी का जो गट्ठा है वो पूरा का पूरा बिखर जाना था, इसलिए मैंने कुछ ज़्यादा इसे छेड़छाड़ किया नहीं और सीधे इसे report कर दिया है। अब मैं इसे पानी नहीं दूंगा क्योंकि इसमें पानी बहुत डाला था। अगर आपको यह मेरा वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो को लाइक और शेयर कीजिए। Thank you so much dear friends, मिलते हैं अगली वीडियो में।